गुडिया क्या हुआ है? किसीने कुछ कहा है क्या? हम ठीक कर देंगे सब हाई लो फ्रेंस एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसी हिंदी कॉमेडी बैप स्रिज के बारे में जिसे 2020 में रिलीज किया गया है ये सारी बैप स्रिज काफी कमाल की है जिने आपको जरूर देखना चाहिए तो चलिए वीडियो शुरूगरते हैं और जानते हैं इन बैप स्रिज के बारे में नमबर वन पर है पंचायत दोस्तो कामेडी और ड्रामा पर अधारी तिया बैप स्रिज तीन अप्रेल 2020 को रिलीज किया गया है जो लोगों के बीच आजकल काफी जादा पापुलर हो रही है बैप स्रिज की स्टोडी की अगर हम बात करें तो बैप स्रिज की स्टोडी सुरू होती है एक ग्रिजूयट इंजिनियर अभिसेख से जो अपनी पढ़ाई पूरी करके गाउं वापस आया है और गाउं के पंचायत का सचियू बनकर लोगों को कंट्रोल करता है दो सोया ही स्टोडी उत्तर परदेश की एक गाउं की रियल स्टोडी है जिसे आयम डीबी ने रेटिंग दी है एन में से नाइन की एक छुटा से काम था मैं गरेश सदार बैठाओं गाउं देहात में किसी का साधी हो तो हर कोई अपने हिसाब से मदद करता है सुबह उठो दिन भर काम करो दिन भर गाउंवालों का चिक चिक रात को नाइट का चिक चिक नमबर टू पर है परिवार बैठ स्रीज की स्टोरी उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है जो की कॉमेड़ी बैठ स्रीज या बेव मुवी देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते है बैप स्रीज की स्टोडी एक परिवार को दिखाती है और एक परिवार आपको बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग लगने वाली है दोस्तो इस बैप स्रीज को होट इस्टार पर रिलीज किया गया है जो टोटली कॉमेडी और ट्रामा पर अधारी था है जिसे आईम डीबी ने रेटिंग दी है टेन में 7.3 की नमबर 3 पर है वर्जिन भासकर दोस्तो इस बैप स्रीज की स्टोरी की अगर हम बात करें तो फिर से भासकर अपनी वर्जिनिटी को मिटाने के लिए निकल पड़े है लेकिन वो अपनी वर्जिनिटी को मिटाने में काम्याब हो पाते है या फिर नहीं यही दिखाने की पॉमेडी एंड ड्रामा एक्टिविटी के उपर जिसे रिलिज की गई है जी फाइब पर और इसे आयमडी बी रेटिंग देती है एन में 8.5 की एलेन मॉप जो चांद से मंगल गरह पर जाने वाले हैं और तुम अभी तक भावियों पर रटके हुए हो इधर देखो प्यार व्यार में हो क्या नहीं तो